हेलो नमस्कार जी, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं कि आप सभी बढ़िया होंगे और स्वस्थ होंगे। तो आज का हमारा वीडियो का टॉपिक है उत्सर्जन क्या है। मानव में इसके दो प्रमुख अंगों का नाम लिखें। यानी कि आज हम लोग को जानना है कि उत्सर्जन किसे कहते हैं और इस मानव शरीर में इसके दो प्रमुख अंगों का नाम लिखें। और ये सबसे वीवीआई क्वेश्चन है 2024 मैट्रिक परीक्षा के लिए। और इसे अगर इस वीडियो को आप पूरा वाचिंग कर लेते हैं, यानी कि पूरा देख लेते हैं, तो आपका दो नंबर कहीं नहीं जाने वाला है। तो कृपया इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चलिए क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उत्तर में लिखा है कि जीवों के शरीर से, यानी कि जीव के शरीर से उपचयी क्रियाओं के, यानी कि उपचयी क्रियाओं के फलस्वरूप उत्पन्न अवशिष्ट पदार्थ को शरीर से बाहर निकालना, यानी कि निकालने की प्रक्रिया को ही उत्सर्जन कहा जाता है। यहाँ पर साफ-साफ लिखा है, आप देख सकते हैं, जीवों के शरीर से उपचयी क्रियाओं के फलस्वरूप अवशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निष्कासन की प्रक्रिया को ही उत्सर्जन कहते हैं। यानी कि जीव के शरीर से अवशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालना ही क्या कहलाता है? उत्सर्जन कहलाता है। और मानव में इसके दो प्रमुख अंग हैं, यानी कि मानव में इसके कितने प्रमुख अंग हैं? मानव में या जंतुओं में भी तो दो प्रमुख अंग है और उन अंगों के बारे में हम अभी जानने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहला नंबर पर आता है वृक्क, यानी कि वृक्क जो है वो मानव का एक प्रमुख उत्सर्जी अंग है। उसके बाद आता है फेफड़ा। तो सबसे पहले हम अभी वृक्क के बारे में डिटेल से जानेंगे। तो इससे पहले हम इसके डायग्राम पर चलते हैं और इससे पहले जो है हम इसके परिभाषा को देख लेते हैं, तो डायग्राम समझने में भी आसानी होगी। वृक्क जो रक्त में जो रक्त में द्रव के रूप में अवशिष्ट पदार्थों को मूत्र के रूप में बाहर निकालता है। वृक्क क्या करता है? रक्त में जो अवशिष्ट पदार्थ है द्रव के रूप में, उन्हें रक्त के जो है वृक्क, वृक्क जो है रक्त को छान कर जो अवशिष्ट पदार्थ बचता है उसे मूत्र के सहायता से शरीर से बाहर निकाल देता है। और इसके डायग्राम पर चलते हैं और अच्छे तरीके से समझेंगे। तो चलिए इसके डायग्राम पर चलते हैं। तो वृक्क का डायग्राम आप देख सकते हैं। जो वृक्क है वो क्या करता है, रक्त को इस माध्यम, इन दोनों पाइप के माध्यम से अपने अंदर लेता है। और इन जो कोशिकाएं देख रही हैं आप, यानी कि देख सकते हैं आप, जो ये कोशिकाएं हैं ये रक्त को छानने का काम करते हैं। छानने के बाद जो अवशिष्ट पदार्थ बच-, बचते हैं वो इन नलियों के द्वारा, इन जो दो नलियों दिख रहे हैं इनके द्वारा मूत्र के रास्ते से बाहर निकल ले, निकल जाते हैं। आप तो डायग्राम समझ लिए। अब चलते हैं फेफड़े, यानी कि रक्त को छानने वाले, यानी कि उत्सर्जी पदार्थ, उत्सर्जी अंग के दूसरे नंबर पर चलते हैं। यहाँ पर आ गया दूसरे नंबर पर फेफड़ा।
फेफड़ा जो है ऑक्सीजन के साथ साथ जितने भी गैस हैं, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड हो गया या और सारे गैस हैं, उनको इन नलियों के सहायता से अपने अंदर लेता है। और ये जो ब्रोंकाई और ब्रोंक्यूलस है, इन जो है, इन सभी जब ये छोटी-छोटी ये पेड़ की क्या टहनियाँ की तरह दिख रही हैं, ये ऑक्सीजन को अपने अंदर कैप्चर कर लेती हैं, यानी कि ऑक्सीजन को पकड़कर बाकी जितने भी गैसें हैं उनको वापस रिटर्न कर देते हैं। फेफड़ा का यही काम है और ये मानव शरीर के मुख्य यानी कि प्रमुख उत्सर्जी अंगों में से एक है। अब इसके परिभाषा पर हम लोग चलते हैं। जैसे कि आप डायग्राम पर समझ लिए होंगे, जो रक्त में गैसीय अवशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने का काम करता है। जैसे कि आपने तो अच्छे से डायग्राम में समझ ली ही लिया होगा कि जो भी हम सांस लेते हैं तो हम सिर्फ ऑक्सीजन ही नहीं लेते हैं, हम CO2 भी लेते हैं, नाइट्रोजन भी लेते हैं। लेकिन ये जो फेफड़ा है वो किस क्या काम करता है, सिर्फ ऑक्सीजन को लेगा और बाकी एन नाइट्रोजन और CO2 को बाहर निकालने का काम करता है। इसीलिए प्रमुख उत्सर्जी अंग में फेफड़ा को भी गिना जाता है। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो चैनल को लाइक जरूर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें एंड वीडियो को लाइक करके वीडियो को शेयर जरूर करें। मिलते हैं ऐसे ही अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।